दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ऐसा लग रहा है कि अपनी वाली आदत ना हर मुख्यमंत्री और हर अपने मंत्री को लगा दी है कि भैया चाहे किसी ने भी कोई भी काम किया हो, क्रेडिट तुमको ही लेना है। और इस क्रेडिट को लेने से पहले बिल्कुल सोचना मत, उतर जाना मैदान में, और जब तक क्रेडिट ना मिल जाए ना तब तक पूरी कोशिश करते रहना कि भाई हमने ही ये काम किया है, हमने ही ये महारत हासिल की है, इसके पीछे किसी का हाथ नहीं है और कोई इसके पीछे नहीं था, हम ही मशक्कत कर रहे थे, तो ये क्रेडिट पूरा हमें जाना चाहिए। अब बाकायदा इसको लेकर रोड शो भी किए जाने लगे हैं। अभी तक तो क्रेडिट लेने के लिए सिर्फ फोटो खिंचवाई जाती थी, अब रोड शो किए जा रहे हैं। दोस्तों, मैं किस मामले की बात कर रही हूं? uttarkashi में टनल में फंसे 41 मजदूरों के मामले की बात कर रही हूं दोस्तों, जिस मामले का मजाक बनाकर रख दिया है मोदी सरकार ने। क्या है पूरा मामला, इस खबर में मैं आपको बताऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
पुष्कर सिंह धामी साहब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं। ये बात सच है कि थोड़े समय के लिए ये साहब जब 41 मजदूरों की जान जो है फंस गई थी उस सुरंग में, तो ये साहब उनकी ले रहे थे आओ भगत की किस तरीके से उनको निकाला जा रहा है, किस तरीके से नहीं निकाला जा रहा, उनकी जानकारी लेने की कोशिश वो कर रहे थे, ऐसा दिखा खबरों में। अब असलियत क्या थी, जमीनी हकीकत क्या थी, ये तो बहुत सारी खबरें ऑलरेडी बता चुकी है दोस्तों। अब मान लीजिए कि आपकी सरकार में उन मजदूरों को बाहर निकाल भी लिया गया, तो क्या उनकी सक्सेसफुल उनको निकालने के लिए भी आप पूरा क्रेडिट लेंगे और बाकायदा उसके लिए रोड शो करेंगे? इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक तस्वीर मैं दिखा रही हूं दोस्तों, विजुअल के तौर पर ध्यान से इस तस्वीर को देख लीजिए। बताया जा रहा है, दावा किया जा रहा है इस तस्वीर के जरिए कि पुष्कर सिंह धामी जो हैं उन्होंने हल्द्वानी से एक बड़ा सा रोड शो निकाला है। और ये जो रोड शो है ये किस लिए निकाला गया है? ये रोड शो निकाला गया है 41 मजदूरों की जान बचाने के लिए ये रोड शो निकाला गया है कि 41 मजदूरों की जान जो है वो सक्सेसफुली बच गई, इसलिए हम रोड शो निकाल रहे हैं। अब सोचिए इस बात को कि उत्तराखंड में कोई अभी चुनाव नहीं है, उत्तराखंड में किसी तरीके का कोई चुनाव नहीं होना, उस उत्तराखंड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नहीं आ रहे हैं, कोई ऐसी बड़ी उपलब्धि जो है वो उत्तराखंड की सरकार ने हासिल नहीं की है, लेकिन इसको उत्तराखंड की सरकार खासकर पुष्कर सिंह धामी अपनी उपलब्धि बताने में लगे हुए हैं। और इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इसका पूरा क्रेडिट दिया जा रहा था। तो इसीलिए मैंने शुरुआत में कहा कि मोदी जी हो चाहे फिर कोई मुख्यमंत्री हो, सब के सब एकदम लगे हुए हैं कि उन 41 मजदूरों को निकाला गया है तो हमारी वजह से, उनकी जान बची है तो हमारी वजह से, वरना वो वहीं के वहीं फंसे रह जाते। अभी तक सरकार में से किसी ने भी इस बात का जवाब नहीं दिया कि उस सुरंग को बनाने वाली कंपनी का ठेका किसको दिया गया था, वो कंपनी कौन सी थी और उस कंपनी पर कोई कार्यवाही क्यों नहीं की गई अभी तक। दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये जो अभी पूछा जाना चाहिए और जिसका जवाब कहीं से कहीं तक नहीं मिल रहा है दोस्तों, कि आखिर इतने दिनों तक उन मजदूरों को उस सुरंग में क्यों रहना पड़ा। सत्रह दिन बहुत होते हैं, सत्रह दिन कोई कम नहीं होते हैं। वहां तक आप बेशक पानी पहुंचा रहे थे, खाना पहुंचा रहे थे, सब कुछ पहुंचा रहे थे, लेकिन आखिर उसकी जरूरत पड़ी क्यों? आप इस पर जांच बैठाएंगे कि नहीं बैठाएंगे? आप इसकी जांच करवाएंगे कि नहीं करवाएंगे, जो कि जरूरी भी है, इसकी जांच करवाई जानी चाहिए। सबसे बड़ा सवाल यह भी उठता है कि आपको बाहर से मशीनें क्यों मंगवानी पड़ रही है। मान लीजिए, फर्ज कीजिए ऐसा ना हो, कभी ना हो ऐसा किसी के, किसी के भी साथ कि हमारे मजदूर दोबारा इस तरीके की सिचुएशन में फंस जाए या घटना में फंस जाए, कभी ना हो दोस्तों ऐसा। लेकिन मान लीजिए कि अगर ऐसा फर्ज कीजिए होता है ऐसा आगे, या आपदा ऐसी कोई आती है, तो क्या उसके लिए कोई रोड मैप तैयार किया है हमारे देश की मोदी सरकार ने? या फिर इसी तरीके से हर चीज का क्रेडिट लेने के लिए तमाम जितने भी मंत्रीगण हैं और मुख्यमंत्रीगण हैं, जितने भी लोग हैं, नेता हैं, खासकर हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, वो क्रेडिट लेने के लिए बस पहुंच जाएंगे? आप लोग सिर्फ क्रेडिट लेने के लिए हैं या फिर और कुछ भी काम बाकी रह गया है? ये एक बड़ा सवाल है जो इस वक्त उठ रहा है और पूछा जा रहा है इनसे। अब आप देखिए ना, पुष्कर सिंह धामी जी की छवि बिल्कुल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जैसी ही नजर आ रही है। आपको याद होगा जी ट्वेंटी हुआ था दोस्तों देश में, उसका पूरा क्रेडिट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ले लिया, या आप कह लीजिए कि उनके नेताओं को बोल दिया गया कि तुमको मोदी जी को ही क्रेडिट देना है, क्योंकि सफल जो हुआ है, जी ट्वेंटी जो सफल हुआ है, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की ही भूमिका है, बाकी किसी की भूमिका नहीं है। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जब पहुंचते हैं भाजपा मुख्यालय तो फूलों से फूल देकर उनका स्वागत किया जाता है। हर बड़े से बड़े नेता के हाथ में फूल होता है, चाहे वो जेपी नड्डा हो, चाहे वो राजनाथ सिंह हो, वो अमित शाह जी हो, सबके हाथ में एक एक फूल पकड़ा दिया गया। प्रधानमंत्री मोदी आ रहे हैं, एक एक फूल वो मोदी जी को सौंप रहे हैं। ये हालत बना दी गई है इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की, जहां पर बड़े से बड़ा नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आगे कुछ बोल ही नहीं पाता है, सारा क्रेडिट उन्हीं को दे दिया गया। और इसके, इससे पहले भी बहुत से ऐसी चीजें हुई है जहां प्रधानमंत्री मोदी क्रेडिट ले गए। अब आप चंद्रयान की लैंडिंग ही देख लीजिए, किया सब कुछ हमारे वैज्ञानिकों ने, सब कुछ शुरू से लेकर एंड तक सब कुछ हमारे वैज्ञानिकों ने देखा, लेकिन लपकने के लिए क्रेडिट प्रधानमंत्री मोदी पहुंच गए। बाकायदा बैनर पोस्टर लगा दिए गए सड़क पर कि चांद पर आज अगर हमारा चंद्रयान पहुंचा है तो वो प्रधानमंत्री मोदी जी की वजह से पहुंचा है। तो समझ से परे है दोस्तों आखिर कि भारतीय जनता पार्टी में ये जो नया चलन शुरू हुआ है, क्रेडिट लेने की होड़ का चलन जो शुरू हुआ है, ये कहां जाकर समाप्त होगा और समाप्त होगा भी कि नहीं? और अगर ऐसा ही चलता रहा तो क्या भाजपा इस आधार पर तरक्की कर पाएगी? बड़ा सवाल है। इस सवाल को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।